औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं Sajid Khan और आप देख रहे हैं Bio Point. Students, ये है nine class biology chapter number four cells and tissues. Students, आज के लेक्चर में हम एक और ऑर्गेनेली के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, Mitochondria के बारे में। इस लेक्चर के अंदर हम Mitochondria की कुछ इंट्रोडक्शन और डिस्कवरी, इसकी केमिकल कंपोजिशन और इसके स्ट्रक्चर और फंक्शन के बारे में डिटेल से पढ़ने जा रहे हैं। स्टूडेंट्स, आपकी तरफ से बहुत अच्छा रिस्पांस हमें मिल रहा है। आपने हमें यूट्यूब और फेसबुक पर बहुत सपोर्ट किया है, तो इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। आपकी सपोर्ट इंशाल्लाह ऐसी जारी रहेगी, हमें उम्मीद है। तो इस सपोर्ट के पेश नज़र हमने ये फैसला किया है कि हम आपको अच्छे अच्छे और भी लेक्चर डिलीवर करते रहेंगे और इसमें हमने कुछ 3D Animation को भी शामिल किया है। तो आगे के लेक्चर में हमने ये भी फैसला किया कि इसके साथ आप अच्छे अच्छे जो अहम जो MCQs है वो भी आपको फराहम करें। तो आने वाले लेक्चर के अंदर हम या इस चैप्टर के अख्ताम पर हम आपको MCQs भी फराहम करेंगे, जो भी इसके अहम MCQs हो। अगर आपको इसकी पी पी टी एक्स वाला जो फॉर्म चाहिए जिससे हम ले, ये लेक्चर डिलीवर करते हैं, इसके नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप हमसे Whatsapp Group के ज़रिए आप राब्ता कर सकते हैं। हम इसको आप तक ये नोट्स पहुंचाते रहेंगे। तो वक्त ज़ाया किए बगैर लेक्चर शुरू कर देते हैं। तो हमारे साथ आज का जो टॉपिक है वो है Mitochondria. इसको सेल का पावर हाउस भी कहा जाता है, यानी इसके अंदर जो एनर्जी रिलीज़ होती है तो वो आगे से मुख्तलिफ़ किस्म के जो फंक्शन होते हैं सेल के अंदर, तो उसके लिए एनर्जी यूज़ करती है। तो इस वजह से जो है इसको पावर हाउस भी कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर एनर्जी प्रोड्यूस होती है। तो सबसे पहले हम इसका मतलब जान लेते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। तो Mitochondria का मतलब ये ये टू ग्रीक वर्ड से निकला है, माइटोस से और कॉन्ड्रियन से। माइटोस का मतलब क्या हो गया? माइटोस का मतलब हो गया थ्रेड, यानी ये धागे की तरह होती है, एक धागे नुमा स्ट्रक्चर होती है। और कॉन्ड्रियन का मतलब हो गया ग्रेन्यूल, यानी ये ग्रेन्यूल एक गोल सा एक स्ट्रक्चर होती है या एक रॉड शेप एक स्ट्रक्चर होती है और ये आ, गोल सा शक्ल होती है। इसको हम कुछ इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि mitochondria are double membrane bounded organelles present in eukaryotic cell. ये डबल मेम्ब्रेन ने बाउंड की हुई होती है। ये एक ऐसे ऑर्गेनेली है जिसको डबल मेम्ब्रेन ने बाउंड की हुई होती है। इसके ऊपर जो है दो पर्दे होते हैं और ये कहाँ पे प्रेजेंट होती है? ये जितने भी यूकैरियोटिक सेल है इसके साइटोप्लाज्म के अंदर ये बहुत से तादाद में जो है प्रेजेंट होती है और ये एनर्जी को प्रोड्यूस करती है in the form of ATP। तो इसको सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था? ये सबसे पहले अल्बर्ट ओन कोलिकर, ये एक बायोलॉजिस्ट थे जिसने ये 1857 के अंदर इसने डिस्कवर किया था। अब हम कहते हैं कि ये कौन-कौन से केमिकल इसके अंदर मौजूद होते हैं। तो यहाँ पे हम बात करते हैं इसकी जो मेम्ब्रेन होती है। सबसे पहले इसकी केमिकल कंपोजिशन में आने से पहले मैं आपको इसका डायग्राम दिखाता हूँ, इससे आपको आइडिया क्लियर हो जाएगा। फिर हम आते हैं इसकी केमिकल कंपोजिशन और स्ट्रक्चर की तरफ। तो ये वाला जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये इसके डायग्राम है और ये बाहर जो ये पिंक वाला रीजन आपको दिखाई दे रही है, ये ये आउटर मेम्ब्रेन हम इसको कहते हैं। ये बाहर वाला पर्दा होता है, ये डबल मेम्ब्रेन होती है, ये एक अंदर वाला मेम्ब्रेन होती है और ये बाहर वाला होती है। तो ये तो इसकी हो गई आउटर मेम्ब्रेन। और ये जो आप देख रहे हैं ये हमवार होती है, ये बाहर वाला जो पर्दे होती है, और ये जो अंदर वाला जो होती है ये फोल्डेड होती है, ये ऐसे ऐसे अंदर अंदर फोल्ड हुई होती है, तो इस फॉर्म में होती है। और इस पोल के अंदर जो रीजन होता है, जो एरिया होती है, इसको हम मैट्रिक्स कहते हैं। और ये तो इसको मैं तफसील से आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम इसके आते हैं इसकी केमिकल कंपोजिशन की तरफ। तो केमिकल कंपोजिशन जो इस डायग्राम के अंदर आपने मेम्ब्रेन को देखा तो मेम्ब्रेन को देखा तो सिंपली ये मेम्ब्रेन जो है सेल मेम्ब्रेन की तरह इसकी केमिकल कंपोजिशन होती है। जिससे जिस तरह वहाँ पे जो है हमने पढ़ा था कि इसके अंदर लिपिड्स और प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, तो लिपिड्स बाई लेयर होती है, ऐसे एक लेयर होती है लिपिड्स की और इसके अंदर जो है प्रोटीन ऐसे एम्बेड हुए होते हैं। तो सेम इसी तरह इसकी केमिकल कंपोजिशन लिपिड और प्रोटीन पर मुश्तमिल होती है। अब हम आते हैं इसकी मैट्रिक्स की अगर हम बात करें, ये अंदरूनी वाला जो पर्दा है ऐसे ऐसे फोल्ड हुई होती है, तो इसके अंदर जो रीजन होते हैं इसको हम मैट्रिक्स कहते हैं। और ये मैट्रिक्स किन किन चीज़ों से बनी हुई होती हैं? ये coenzyme, enzyme, coenzymes, organic and inorganic salts इसके अंदर मौजूद होते हैं। और बेसिक जो इसके अंदर चीज़ें होती हैं ये होती है डीएनए और राइबोसोम्स। ये बेसिक जो चीज़ें होती है ये इसके मैट्रिक्स के अंदर मौजूद होती है। अब इसकी शेप की अगर हम बात, इसकी शक्ल कैसी होती है, तो इसकी शक्ल जो है या तो ये राड शेप में मौजूद है, ऐसी इसका स्ट्रक्चर होता है, और या तो ये फिलामेंट की शक्ल में होते हैं, या वेसिकल के फॉर्म में, ये ऐसी फॉर्म में ही मौजूद होता है। तो ये तो हो गई इसकी शक्ल। अब हम इसके स्ट्रक्चर की तरफ आते हैं, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो सबसे पहले जो डायग्राम के अंदर हमने पढ़ा तो इसकी जो बैरूनी जो पर्दा होता है ये हो गया Mitochondria. इसको मैं सिंपली ड्रा कर रहा हूँ। ये जो बाहर वाले जो पर्दा होते हैं इसका, तो ये स्मूथ होता है, ये बिल्कुल हमवार होता है, इसके अंदर कोई पोल वगैरह नहीं होता, ये स्मूथ होता है। इसके अंदर एक और मेम्ब्रेन होते हैं, चूँकि ये डबल मेम्ब्रेन होती है तो इसके अंदर एक और मेम्ब्रेन होती है, ये हमवार नहीं होती और ये ऐसे ऐसे पोल हुई हुई होती है। तो इस पोल वाली को हम इनर मेम्ब्रेन कहते हैं और ये इसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के इनफोल्डिंग्स होते हैं, अंदर से धसे हुए होते हैं और इस हर एक पोल को हम क्रिस्टा हम कहते हैं। अच्छा जी, the inner surface of crista contains small knob like structure called F1 particles। इसके अंदर एक आ, कील की तरह एक कुछ चीज़ें होती है, एक माचिस की तीली की तरह कुछ चीज़ें होती है, इसको हम F1 particles कहते हैं। आ, फिर हम आते हैं इसकी माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स की तरफ। इसकी जो मैट्रिक्स होता है तो इसकी तरह हम आती है inner chamber is called mitochondrial matrix. इसका अंदरूनी वाला जो चैम्बर होता है, जो खाना होता है इनर मेम्ब्रेन के अंदर, तो इसको हम माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स कहते हैं। ये कौन कौन चीज़ों पर मुश्तमिल होती है, तो इसके अंदर जैसे कि केमिकल कंपोजिशन में मैंने इसको बताया आपको कि enzyme, coenzymes, inorganic and inorganic salt पर मुश्तमिल होता है और बेसिक जो इसके अंदर होती है ये डीएनए और राइबोसोम्स वगैरह इसके अंदर प्रेजेंट होती है। अच्छा, हम आते हैं इसकी डायग्राम के अंदर, यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये ये बाहर वाले इसकी हो गई मेम्ब्रेन और ये जो हो गई इसकी आ, ये वाले जो अंदर धसे हुए होते हैं, ये ऐसे फॉर्म में ये पोल इन फोल्डिंग के फॉर्म में होती है। ये अंदरूनी जो मेम्ब्रेन होती है ये हमवार नहीं होती जिस तरह के ये आउटर मेम्ब्रेन होती है, इसको हम इनर मेम्ब्रेन हम इसको कहते हैं और बाहर वाले को हम आउटर मेम्ब्रेन कहते हैं। इसके अंदर क्या होता है, एक आ, जो इसको हम क्रिस्टा बोलते हैं और ये जो ग्रीन वाला रीजन आपको दिखाई दे रहा है, बेसिकली ये अंदर का जो चैम्बर है इसको हम मैट्रिक्स कहते हैं। मैट्रिक्स के अंदर आप दिखाई दे रहा है यहाँ पे ये धागे नुमा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ये रेड वाला, तो ये हो गई इसकी डीएनए और ये जो ग्रीन्यूल, ये जो दाने वगैरह आपको दिखाई दे रहे हैं ये राइबोसोम्स, ये इसके अंदर ग्रीन्यूल्स भी होते हैं और राइबोसोम्स यहाँ पे छोटे छोटे आपको दिखाई दे रहे हैं, ये राइबोसोम्स हो गए यहाँ पे। एक और डायग्राम यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये एक सेल है जिसको हम ये वाला रीजन जो आप देख रहे हैं इसको हम थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं इस तरह कुछ। तो ये Mitochondria आप देख रहे हैं, ये बाहर वाला इसकी मेम्ब्रेन हो गई और ये जो इन फोल्डिंग्स जो पाम में होती है, जो हमवार नहीं होती, इसको हम इनर मेम्ब्रेन कहते हैं और ये जो बाहर वाला होता है इसको हम आउटर मेम्ब्रेन कहते हैं। और इसके अंदर जो चैम्बर्स आपको दिखाई दे रही है ये ये जो चैम्बर्स है इसके अंदर जो खाली बड़ा सा जगह है इसको हम आ, क्या कहते हैं इसको, सॉरी हम इसको मैट्रिक्स कहते हैं, क्रिस्टा। तो हम इस हर एक पोल को हम क्या कहते हैं, इसको हम क्रिस्टा कहते हैं। अच्छा जी, इसके अंदर जो होता है इसको हम मैट्रिक्स कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, इसके अंदर मैट्रिक्स, और इसके अंदर एंजाइम होते हैं, कोएंजाइम होते हैं और डीएनए राइबोसोम वगैरह इसके अंदर होते हैं। तो इसकी हो गई इसकी स्ट्रक्चर। अब हम इसकी फंक्शन की तरफ आते हैं, किसी कि इसका क्या फंक्शन होते हैं। तो इसकी फंक्शन की अगर हम बात करें तो ये नंबर एक जो हमारे साथ आता है ये है produce energy in the form of ATP। इसके अंदर एनर्जी प्रोड्यूस होते हैं तो इसकी वजह से इसको पावर हाउस भी कहा जाता है। तो किस फॉर्म में ये प्रोड्यूस हो रही होती है, ये ATP के फॉर्म में। ATP का मतलब क्या होता है जी, तो ये ATP के फॉर्म में जो है एनर्जी को प्रोड्यूस करती है। ATP का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, ATP का मतलब हो गया ए, ए का मतलब एडिनोसिन हो गया, टी का मतलब है ट्राई, और पी का मतलब यहाँ पे हो गया फॉस्फेट, यानी इसका पूरा मतलब वो ये हो गया कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अच्छा, दूसरा जो इसके अंदर फंक्शन होता है, इसके अंदर होता है सेलुलर रिस्पायरेशन। सेलुलर रिस्पायरेशन हम किसी को कहते हैं, ऑक्सीजन की मौजूदगी में जो ग्लूकोज की ब्रेकडाउन होती है तो इसको हम रिस्पायरेशन कहते हैं। आ, इसके अंदर एक ऑक्सीडेटिव रिस्पायरेशन होती है in the presence of oxygen, और इसके अंदर एनर्जी प्रोड्यूस होती है, इस वजह से इसको power house of the cell भी कहा जाता है। अच्छा जी, इसके अंदर और क्या होते हैं, various metabolic activities occurs here. इसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होते हैं इसके अंदर क्या होते हैं, होते हैं इसके अंदर राइबोसोम्स वगैरह भी होते हैं और इसके अंदर डीएनए भी होती है। अपने इसका एक डीएनए होता है और मुख्तलिफ किस्म के मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ इसके अंदर परफॉर्म हो रही होती है। फोर्थ इसका इसको power house of the cell भी कहा जाता है। और ये आप देख रहे हैं, ये रिस्पायरेशन की आप देख रहे हैं, ये एक रिएक्शन है जिसमें ग्लूकोज की मालिक्यूल आती है, ये छः ऑक्सीजन मालिक्यूल के साथ रिएक्शन करती है और आगे से ये इसके रिज़ल्ट में इसकी ब्रेकडाउन होती है और इसके रिज़ल्ट में हमारे साथ एनर्जी रिलीज़ हो जाती है और ये एनर्जी आगे से जो है ये एडीपी का एक एडिनोसिन डाइफॉस्फेट एक फास्फेट आ जाता है यहाँ पे और ये अटैच हो जाता है एडीपी के साथ और ये एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट हमारे साथ ATP बनाते हैं। तो ये इसके पाम में एनर्जी स्टोर होती है, जब सेल को एनर्जी की ज़रूरत होती है तो इसको यूज़ करती है। अच्छा जी, इसके रिजल्ट में क्या बनते हैं हमारे साथ, सिक्स मालिक्यूल सी ओ टू के बनते हैं और सिक्स मालिक्यूल हमारे साथ वाटर के बनते हैं और रिजल्ट में हमारे साथ एनर्जी भी प्रोड्यूस होते हैं। तो ये तो हो गई सेलुलर रिस्पायरेशन जिसके अंदर ये हो, होता है, उसके अंदर इसकी वजह से इसको power house of the cell भी कहा जाता है Mitochondria को। तो ये तो हो गया आज का लेक्चर हमारा। तो वीडियो का अगर अच्छी लगी हो आपको तो इसको लाइक भी ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिए। और आ, इसके अलावा आपकी सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें यूट्यूब और फेसबुक पर बहुत सपोर्ट किया। इंशाल्लाह आपकी सपोर्ट ही इस तरह जारी रहेगी। मज़ीद अच्छे अच्छे लेक्चर के लिए हम आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, हमारी फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। अल्लाह हाफिज़। Now we are going uh, inside the cell. Uh, if we zoom uh, the mitochondria, so here is mitochondria. Uh, this uh, yellow structure is called outer membrane. Uh, if you see here, uh, then um, the inner membrane is uh, in the form of infoldings, which is called uh, crista, uh, and inside the, the inner membrane there is a chamber which is called matrix. Inside the matrix uh, there is an enzyme, coenzyme, and uh, uh, ribosomes and RNA are also pre- uh, DNA are also present here. And uh, there is a, a knob-like structure uh, which is called F1 particles. Uh, so this is the 3D animation. Uh, if we go around the cell, uh, so this is the whole structure. So hope you will learn something from this 3D animation. For more lecture, watch uh, our channel and like this video uh, and subscribe our channel and press the bell icon to receive latest notification. Thank you.